Again a new video और ये 2023 का वीडियो है। पहला वीडियो मैं कर रहा हूँ ग्रुप 13 ग्रुप 14, क्योंकि आज ही मैंने 2022 के ग्रुप 13 ग्रुप 14 को प्रिपेयर किया है। तो अब 23 को भी जैसे जैसे हर रोज़ कोशिश करूँगा कि एक 22 का एक 23 का, क्योंकि 22 का जुलाई का मेरा वीडियो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उसमें भी अभी 50% वर्क बाकी है। तो जैसे जैसे जो चैप्टर मैं उसका करूँगा वही 2023 का भी कवर करूँगा। तो शुरू करते हैं। अब आज ही मैंने, अ, 2022 जुलाई शिफ्ट का ग्रुप 13 ग्रुप 14 प्रिपेयर किया है, तो फिर से 2023 के january shift के ग्रुप 13 ग्रुप 14 को भी यहाँ पे हम ले रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं, let's start. तो पहला केस है, जस्ट ए मिनट, हम्म, पहला क्वेश्चन है, beryllium has less negative value of reduction potential compare to the alkali, uh, compare to the other alkaline earth metal. तो देखो भाई, ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है। अब इसमें थोड़ा सा मैं आपको एक हेल्प कर रहा हूँ, जस्ट अ मिनट। हम्म, मैं आपको दोनों का बता रहा हूँ, एस ब्लॉक, अ, मतलब अल्कली मेटल का और अल्कलाइन अर्थ मेटल। तो देखो अल्कली मेटल में क्या होता है, होता क्या है, ये जो रिडक्शन पोटेंशियल है यानी रिड्यूस करने की एबिलिटी, ये आयनाइजेशन एनर्जी पर डिपेंड करती है। और आयनाइजेशन एनर्जी ऊपर से नीचे, अगर आप एल आई से घटते चले जाओ सी एस तक, तो इसकी आयनाइजेशन एनर्जी कम होती जाती है, इसीलिए इसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे टॉप पे होगा और एल आई का सबसे कम पे, ऐसा होना चाहिए। तो ये रहा, मैंने लिख दिया, ये ट्रेंड होना चाहिए था, तो हम कहते हैं कोई एक्सेप्शन नहीं है। बस ग्रुप 1 में जो एल आई होता है ये टॉप पे पहुंच जाता है। और ऐसा क्यों होता है एल आई के टॉप पे पहुंचने का, क्योंकि इसकी हाइड्रेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है। ये दो फैक्टर पे डिपेंड करता है, एक सब्लिमेशन पे और हाइड्रेशन एनर्जी पे। तो एल आई की सब्लिमेशन एनर्जी तो कम ही है तो फेवरेबल कंडीशन, और हाइड्रेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई है तो डबल फेवरेबल कंडीशन, इसीलिए ये टॉप पे पहुंच जाता है। बी में अब आते हैं, तो बी को भी उसी लॉजिक से टॉप पे पहुंचना चाहिए था, लेकिन ये नहीं पहुंचता है। तो इसका कारण होता है इसका सब्लिमेशन एनर्जी जो होगा वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगा, जिसको इंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन जो अभी वर्ड यूज़ किया है इसने, या इसको आप डेल्टा एच सब्लिमेशन भी कह सकते हो, सब्लिमेशन, तो ये बहुत ज़्यादा हाई है। यहाँ पे क्या होगा, डेल्टा एच एटोमाइजेशन इस केस में ये काफ़ी कम होता है लिथियम का, तो इसीलिए दोनों फेवरेबल है। यहाँ पे एटोमाइजेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है, तो जब तक ये एटोमाइज होगा नहीं तब तक ये हाइड्रेट नहीं होगा, इसीलिए ये एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होने के कारण ये सबसे लास्ट में होता है। तो बिल्कुल सही है, और यही एक्सप्लेनेशन भी इसने दिया है कि जो बेरिलियम है इसकी हाइड्रेशन एनर्जी तो लार्ज है, has a very, uh, has large hydration energy due to small size of B two plus, एकदम सही है, but relatively large value of atomization enthalpy, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। और यही जो है स्पॉइलर है, यही इसको ख़राब कर रहा है और ये सबसे नीचे पहुंचा रहा है, तो इसलिए both are correct and correct explanation as well, second option correct.
Next, carbon forms two important oxide, ठीक है, C O and C O two. C O is neutral whereas C O two is acidic in nature. एकदम स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो भाई, बहुत बार इसके पहले भी वीडियोस में मेरे मिल चुका है आपको, तो मैंने बहुत सारे वीडियोस में तो पूरा ही कवर किया हुआ है, मेटल नॉन मेटल। यहाँ पे अभी मैं नॉन मेटल को कवर कर रहा हूँ। नॉन मेटल के ऑक्साइड्स के बारे में ये है कि सिर्फ तीन ऑक्साइड इसके न्यूट्रल होते हैं, बाकी सारे के सारे एसिडिक होंगे। तीन एकदम रट डालो, बीसवीं बार पूछा जा चुका है। एक तो कार्बन मोनोऑक्साइड, दूसरा नाइट्रोजन प्लस वन का ऑक्साइड, नाइट्रोजन प्लस टू का ऑक्साइड, ये लाफिंग गैस भी है, एन टू ओ और N O, nitrous oxide, nitric oxide. और बाकी जितने भी वो एसिडिक हैं, जैसे कि C O two, N two O three, N two O five, और जो दिमाग में आया S O two, S O three, जो जो दिमाग में आया सब, ये सारे एसिडिक हैं। और एसिडिक कैसे पता करते हैं, तो किसी भी गैस को जब आप पानी में डिज़ोल्व कराओगे, ठीक है, क्योंकि सी ओ टू को देख के आपको नहीं पता चलेगा एसिडिक है, इसको जब पानी में आप डिज़ोल्व कराओगे तो ये आपको कार्बोनिक एसिड देगा, which has ability to release H plus, तो इसीलिए ये एसिडिक नेचर का है। तो आई थिंक सेकेंड वाला स्टेटमेंट एक बार रीड करते हैं। C O two can combine with water in a limited way to form carbonic acid while C O is sparingly, एकदम सही, सी ओ ना के बराबर सॉल्युबल होता है और ये डिजॉल्व होके कार्बोनिक एसिड दे देता है, इसी कारण से ये एसिडिक है। तो ठीक है, दोनों ही करेक्ट है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है इसका कि क्यों होता है, तो इसलिए इसमें सेकेंड ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये कह रहा है the decrease in first ionization enthalpy from B to A L is much large than, कह रहा है कि बी से ए एल का जो डिक्रीज है आयनाइजेशन एनर्जी का वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज है ए एल से जी ए के कंपेयर में। ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया क्योंकि ए एल से जी ए पे इंक्रीज होता है। देखो आयनाइजेशन एनर्जी का ये ट्रेंड है, ठीक है, मैं पहले आपको बता देता हूँ। ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट है B A L G A I N T L. Properties में यहाँ पे एक्सेप्शन आ सकता है और यहाँ पे गारंटी नहीं होती है, यहाँ पे और यहाँ पे एक्सेप्शन आ सकता है क्योंकि यहाँ पे थ्री डी इलेक्ट्रॉन पहली बार पिक्चर में आते हैं और यहाँ पे फोर एफ इलेक्ट्रॉन पहली बार पिक्चर में आते हैं, तो डी इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे एफ इलेक्ट्रॉन आने के कारण एक्सेप्शन आता है, तो गारंटी नहीं होती। अब जैसे साइज़ में, साइज़ में इधर से इधर जाने पे साइज़ बढ़ता है लेकिन गैलियम का साइज़ कम हो जाता है क्योंकि डी इलेक्ट्रॉन की शील्डिंग इफेक्ट पुअर होने के कारण कम हो जाता है। तो साइज़ में सिर्फ गैलियम पे एक्सेप्शन आया, टी एल पे नहीं आया। लेकिन आयनाइजेशन एनर्जी में दोनों पे एक्सेप्शन आएगा क्योंकि यहाँ से यहाँ पे हम जा रहे हैं तो साइज़ के बढ़ने के कारण आयनाइजेशन एनर्जी कम होना चाहिए, तो ये एकदम ग्रेजुअल डिक्रीज़ होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज हाई हो गया डी इलेक्ट्रॉन आने के कारण, और यहाँ पे भी हाई हो गया न्यूक्लियर चार्ज, तो न्यूक्लियर चार्ज हाई हो जाएगा ना, तो बहुत तगड़े फोर्स से आउटर इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रखेगा न्यूक्लियस, इसीलिए इसको निकालना मुश्किल हो जाता है, ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है। तो इसीलिए आयनाइजेशन एनर्जी का ट्रेंड बी से एल पे घटेगा, फिर गैलियम पे बढ़ेगा, फिर इंडियम पे कम होगा, फिर टी एल पे बढ़ जाएगा, टी एल यहाँ पे पहुँच जाएगा, सिर्फ, अ, अ, बोरॉन से कम रहेगा। और ऐसे ही आप रेडियस का भी याद रखना, रेडियस और जेड में बढ़ना चाहिए था रेगुलर, लेकिन गैलियम पे एक्सेप्शन आएगा, गैलियम का साइज़ एल्यूमिनियम से छोटा हो जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। अब ये कह रहा है the D orbital in G A are completely filled, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला फॉल्स, दूसरा करेक्ट, यही हो जाएगा हमारा। Yes, first option correct. Next आते हैं, कह रहा है lithium aluminium hydride can be prepared from the reaction of. ये तो आप ऐसे भी गेस कर सकते हो कि हमें क्या करना होगा, एल्यूमिनियम के कंपाउंड को हाइड्रोजनेट करना होगा, तभी एल्यूमिनियम का हाइड्राइड बनेगा। तो एक ही केस दिख रहा है जहाँ पे हम हाइड्रोजनेट कर रहे हैं, this is the famous case. तो ए एल सी एल थ्री को एल आई एच से ट्रीट करोगे तो L I A L H four बन जाएगा, ठीक है, plus L I C L release हो जाएगा। तो ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकेंड। नेक्स्ट आते हैं, boric acid is solid whereas B F three is gas at room temperature because. ये तो ऐसे ही पता चल रहा है बोरिक एसिड में B O H whole three है और ओ से एच कनेक्ट होने के कारण it can form H bond, while B F three में कोई एच बॉन्ड नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पे hydrogen bonding is a reason, देख के हम बता देंगे, strong hydrogen bonding in boric acid, yes, third option correct. अब फिर से वही है, बोरिक एसिड आया तो इसको छोड़ना नहीं है, ऑल्दो, अ, इसके पहले 2022 वाले वीडियो में भी मैंने एक्सप्लेन किया है, यहाँ पे भी एक बार रिकैप कर ले छोटे से। एच थ्री बी ओ थ्री के बारे में क्या जानना है, सबसे पहला चीज़, ये एक वीक एसिड होता है जो पानी के ओ एच को गेन करके एच प्लस रिलीज़ करता है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका था 2022 वाले शिफ्ट में। ओके, तो पहला चीज़ ये याद रखना है कि पानी से ओ एच लेके उसी के एच प्लस को रिलीज़ करता है, ये अपना एच प्लस रिलीज़ नहीं करता है। और ये एक वीक एसिड है, भूलना नहीं है, it is a weak acid. ये वाइट क्रिस्टलाइन होता है, soapy touch. H three B O three को आप हीट कर दो थ्री सेवेंटी केल्विन तक, तो पहली बार पानी बाहर होगा, एच बी ओ टू बनेगा, मेटाबोरिक एसिड इसका नाम है। और उसके बाद फर्दर इसको हीट करोगे तो इसके दो मोल आएंगे और उससे पानी निकाल के ये बी टू ओ थ्री बन जाएगा। ओके, इसके बाद इसके प्रिपरेशन के लिए ये सब रिएक्शंस थे। बोरैक्स, इसको एच सी एल से आप किसी भी एसिड से ट्रीट कर सकते हो। एच सी एल से ट्रीट किया तो H two B four O seven tetraboric acid इसे कहते हैं, और उसके बाद पानी मिलाओगे तो H three B O three बन जाएगा। या बी सी एल थ्री में आप पानी ऐड कर दो तो फिर H three B O three plus H C L बनेगा। एंड सिमिलरली बी एन में पानी ऐड कर दो तो H three B O three plus N H three बनेगा।
वही इसकी हाइड्रोलाइसिस होगी, अमोनिया बन गया और ये S three B O three. तो सिमिलरली इसकी भी हाइड्रोलाइसिस होगी तो पानी का H plus C L minus के साथ एच सी एल देगा और बी के ऊपर जो चार्ज है थ्री प्लस उसके साथ ओ एच मिलके S three B O three दे देगा। उसके बाद ये चीज़ ध्यान रखना है कि S three B O three एक वीक एसिड होता है, इसलिए एन ओ एच के साथ कम्प्लीटली ये फॉरवर्ड जा नहीं पाता है। तो यहाँ पे हमें sharp end point not achieved नहीं मिल पाता इस पूरे केस में शार्प एंड पॉइंट। तो शार्प एंड पॉइंट अचीव करने के लिए हमें डायोल लेना पड़ता है, सिस डायोल, जो कि इसके साथ कॉम्प्लेक्स जो B O H whole four है उसके साथ चिलेट बना के स्टेबलाइज कर देता है। और ये जो ओ एच ओ एच है, ओ एच ओ एच है, ये वाटर हटाएगा, ये वाटर हटाएगा और इस तरह से ये कनेक्ट हो जाएंगे। वाटर हटा, वाटर हटा और ये रिंग बन जाएगा, इधर से भी रिंग बन जाएगा, जिसको चिलेट कहते हैं, और स्टेबिलिटी आ जाती है। इसीलिए शार्प एंड पॉइंट अचीव करने के लिए रिएक्शन को इस मीडियम में कराया जाता है, इसके प्रेजेंस में कराया जाता है। बस इतना आप ध्यान रखो, कभी बोरेक्स का एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। अब है Lewis acidic character of boron trihalide follows the order, ये हमें दिया हुआ है। तो भाई ये तो बहुत सिंपल केस है और हर जगह मिलता है ये। यहाँ पे क्या है, इसके पास टू पी ऑर्बिटल है और फ्लोरीन के पास लोन पेयर है। अब इस वैकेंट टू पी ऑर्बिटल के कारण ही ये लुईस एसिड होता है कि किसी भी दूसरे स्पीशीज़ बेस वगैरह से ये इलेक्ट्रॉन गेन करने की एबिलिटी रखता है। लेकिन ये वैकेंट ऑर्बिटल को बगल में जो फ्लोरीन है उसके पास इलेक्ट्रॉन्स है लोन पेयर के फॉर्म में, वो इसको डोनेट करते रहते हैं, जिससे कि इसकी भूख ख़त्म हो जाती है और ये वीक एसिड बन जाता है। तो अगर इसको बगल में ये मिल देना बंद कर दे, फ्लोरीन इसको इलेक्ट्रॉन देना बंद कर दे, तो फिर ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड रहेगा। तो अब देखते हैं किस केस में इसको कम इलेक्ट्रॉन मिलता है। तो फ्लोरीन और बोरॉन दोनों के ऑर्बिटल सेकंड, क्योंकि दोनों सेकंड पीरियड के एलिमेंट है तो दोनों का orbital two P two P है, तो बहुत पास भी रहेंगे और बहुत अच्छी ओवरलैपिंग भी होगी। तो यहाँ पे ये बैक बॉन्ड जो है बहुत इफेक्टिव रहेगा। लेकिन जैसे ही आप सी एल के केस में आओगे तो ये बॉन्ड भी लार्ज हो गया, तो दूर भी चला गया सी एल, ऊपर से साइज़ गैप भी है, इसका ऑर्बिटल तो टू पी है लेकिन सी एल का ऑर्बिटल थ्री पी है, तो साइज़ डिफरेंस लार्ज होने के कारण ओवरलैपिंग थोड़ी सी पुअर हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पे इसको उतना अच्छे से इलेक्ट्रॉन नहीं मिला, इसकी लुईस एसिडिक स्ट्रेंथ हाई रहेगी। और नीचे जाओगे तो और भी ज़्यादा हाई, क्योंकि बी आर और भी दूर रहेगा, उसका ऑर्बिटल और भी लार्ज होगा और आई वाले का तो और भी लार्ज होगा। तो जैसे ही हम एफ से आई की तरफ जाएंगे लुईस एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ता चला जाएगा, इसीलिए ये वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। Now heading for the next, कह रहे the correct order of bond enthalpy, bond enthalpy का करेक्ट ऑर्डर क्या होगा? तो देखो एक ही थंब रूल है जो मैं आपको बता रहा हूँ बॉन्ड इंथैल्पी के लिए। जितना अच्छा ये लिख दिया मैंने, न्यूक्लियस टू न्यूक्लियस डिस्टेंस जितना कम होगा, जितना कम तो इसका मतलब एटम बहुत पास पास होंगे और जितने पास पास होंगे उतना ही मजबूत बॉन्ड होगा इनका। तो इसीलिए अगर न्यूक्लियस टू न्यूक्लियस डिस्टेंस कम है, वो कब होगा? जब छोटे छोटे एलिमेंट होंगे। मान लो आप बड़ा एलिमेंट ले लो सिलिकॉन, तो ये देखो एक सिलिकॉन दूसरा सिलिकॉन बड़ा है और कार्बन छोटा एलिमेंट है, कार्बन छोटा है, तो इसके न्यूक्लियस इसके न्यूक्लियस का डिस्टेंस कंपेयर करो, ये काफ़ी पास है। और यही चीज़ इसके न्यूक्लियस इसके न्यूक्लियस में कंपेयर करोगे तो काफ़ी दूर हो गई ये, लार्ज गैप। तो साइज़ पर डिपेंड करता है। तो न्यूक्लियस टू न्यूक्लियस डिस्टेंस जितना कम होगा, डाउनवर्ड एरो दिया है, जितना कम होगा बॉन्ड उतना ही स्ट्रांग होगा। उसको ब्रेक करना, अगर मजबूत बॉन्ड है तो ब्रेक करने के लिए ज़्यादा एनर्जी देनी होगी, तो बॉन्ड एनर्जी भी हाई होगी। और अगर न्यूक्लियस टू न्यूक्लियस डिस्टेंस कम है तो स्टेबिलिटी भी हाई रहेगी, जल्दी उसको कोई तोड़ नहीं पाएगा। अब देख लो, तो यही ढूंढना है। तो यहाँ देखो कार्बन कार्बन सबसे छोटा साइज, क्योंकि ऊपर से नीचे जाने पे साइज़ बढ़ता है, तो इसकी बॉन्ड इंथैल्पी सबसे ज़्यादा हाई होगी। और ग्रेजुअली टिन की तरफ, क्योंकि C S I G E S N P B ऊपर से नीचे जाने पे इसका साइज़ कहीं कोई एक्सेप्शन नहीं। ग्रुप थर्टीन में, ये ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट्स हैं, ग्रुप फोर्टीन में रेडियस का ग्रेजुअल इंक्रीज होगा, C S I G E S N P B. लेकिन अभी मैंने बताया था ग्रुप थर्टीन वाला जब भी मिले आप बनाते रहो, उसमें गैलियम पे एक्सेप्शन आता है, B A L G A का साइज़ कम हो जाता है, I N T L, ये रेडियस है और ये ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स हैं, तो ऐसे याद रखो। तो इसीलिए इसमें फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। नाउ ख़त्म हो गया, सेवन क्वेश्चंस थे, इसमें भी हमारा कवर हो गया two thousand twenty three का हाइड्रोजन का। Thanks for watching.